हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे kaynes technology के बारे में। इस कंपनी के दोस्तों क्वार्टर टू के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और कंपनी ने काफ़ी शॉकिंग परफॉर्मेंस अपना रिजल्ट में बता दिया, यानी कि जो कंपनी का इनकम है और दोस्तों नेट प्रॉफिट वो कितना शानदार यहाँ पर इम्प्रूवमेंट हुआ है, मैं आपको वो तो बताऊंगा ही। उसी के साथ कंपनी में जो स्ट्रेंथ है, आने वाला समय कितना ब्राइट इस कंपनी से रिलेटेड यहाँ पर रह सकता है, उसको भी हम समझ लेते हैं। देखिए, जो बोर्ड मीटिंग है उसमें आउटकम जो बाहर आए हैं उसमें दोस्तों सिर्फ स्टैंडअलोन एंड कंसोलिडेटेड रिजल्ट ये सामने दिखाई देते हैं। दूसरा कोई मेजर अनाउंसमेंट कंपनी ने दोस्तों नहीं किया kaynes technology ने। तो चलिए kaynes technology के स्टैंडर्ड रिजल्ट देख लेते हैं। सभी फिगर्स दोस्तों इन यहाँ पर मिलियन में आपको देखने को मिलेंगे। पिछले साल यानी सितंबर 2023 में kaynes technology का इनकम था 3016 मिलियन में, जो दोस्तों यहाँ पर बढ़कर इस सितंबर 2024 में हो चुका है 4721 मिलियन, यानी बहुत अच्छी जंप आपको देखने को मिलेगी इनकम के अंदर ईयरली बेसिस पर एंड क्वार्टरली आल्सो। देखिए, यानी जून क्वार्टर में यहाँ पर जो कंपनी का इनकम था वो था 3861, जो कि बढ़कर दोस्तों हो चुका है यहाँ पर 4721, यानी kaynes technology के स्टैंडर्ड रिजल्ट में इनकम काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है। और दोस्तों अभी प्रॉफिट की बात करते हैं तो kaynes technology का जो पिछले साल का net profit for the period था वो था यहाँ पर 254 दोस्तों मिलियन का, जो बढ़कर हो चुका है 625, यानी दो सौ चौपन से डायरेक्ट 625। यहाँ पर देखिए कितना बड़ा जंप नेट प्रॉफिट में है ईयरली एंड क्वार्टरली भी 485 से बढ़कर नेट प्रॉफिट 625 हो चुका है। एंड दोस्तों कंपनी के अंदर जो यहाँ पर कंपनी के हम अर्निंग पर शेयर को देखें तो काफ़ी इंटरेस्टिंग दिखाई देता है और यहाँ पर भी आपको बढ़िया बदलाव देखने को मिलेंगे। देखिए 4.37 से डायरेक्टली 9.77, 7.59 से बढ़कर 9.77, ये हो गए दोस्तों स्टैंडर्ड रिजल्ट। आप कंसोलिडेटेड रिजल्ट डिस्कस करेंगे। यहाँ पर दोस्तों kaynes technology के कंसोलिडेटेड रिजल्ट के भी डिटेल्स को हम देखें, सभी फिगर्स इन मिलियन में है और यहाँ पर भी आप नोटिस कर सकते हैं कि इनकम जो है वो ईयरली भी हो दोस्तों या क्वार्टरली, बहुत यहाँ पर इम्प्रूवमेंट आपको दिखाई देगी। मीन्स kaynes technology का जो इनकम है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है एंड आप यहाँ पर नेट प्रॉफिट भी देख सकते हैं किस तरीके से कंसोलिडेट रिजल्ट का, तो यहाँ पर मैं आपको वो भी बताता हूँ। पिछले साल जो 323 मिलियन का नेट प्रॉफिट था कंसोलिडेटेड रिजल्ट का, सितंबर 2023 में वही नेट प्रॉफिट बढ़कर अभी सितंबर 2024 में हो चुका है 602 यहाँ पर मिलियन में। यानी कंपनी का जो प्रॉफिट है वो चाहे स्टैंडअलोन की बात हो, कंसोलिडेटेड की बात हो, दोनों में कंपनी क्वार्टरली ईयरली बहुत दोस्तों इम्प्रूवमेंट दिखा रही है। काफ़ी अच्छे रिजल्ट है, इसमें कोई डाउट नहीं है और आप बिल्कुल हो सके उतना भी यहाँ पर कंपनी को स्टडी कीजिए। अभी हम तो अभी आपको डिटेल बताएंगे और चलिए देख लेते हैं कंपनी से रिलेटेड अपडेट। यहाँ पर आप अगर केन्स टेक्नोलॉजी का शेयर देखेंगे दोस्तों तो 5300 पर ट्रेड कर रहा है और काफ़ी ज़बरदस्त पैसा इस स्टॉक ने छाप कर दिया है। पिछले भी क्वार्टर के रिजल्ट को हमने कवर किया था, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस था और अभी के क्वार्टर में भी बहुत अच्छी ग्रोथ है और हमें एक्सपेक्टेशन है दोस्तों कि ये डिक्सॉन की तरह ही एक बड़ी और अच्छी अचीवमेंट शेयर होल्डर को कर कर देगा और बहुत अच्छे से इसके अंदर भी आपको और तेज़ी का परफॉर्मेंस दिखाई दे सकता है, क्योंकि कंपनी का दोस्तों अगर ओवरऑल परफॉर्मेंस आप अगर चेक करेंगे, थोड़ा मैं आपको ये जो चीज़ें हैं वो बताना इसलिए चाहता हूँ कि आपको पता चले। पिछले कोई भी क्वार्टर के रिजल्ट को आप देखना, उसमें कंपनी एक नेक्स्ट लेवल आगे बढ़ते हुए दिखाई देगी एंड खास कर कर ईयरली बेसिस का पिछले 2020 से दोस्तों, आज की नहीं 2020 से आप यहाँ पर कंपेयर कीजिए सेल्स को या नेट प्रॉफिट को, वो एक कदम आगे बढ़ रहा है। ईयरली बेसिस की बात कर रहा हूँ, लॉन्ग टर्म में यही पॉइंट और यही फैक्टर होता है दोस्तों कंपनी के अंदर निवेशक को बेनिफिट देता है। और वैसे तो केन्स टेक्नोलॉजी में बड़े निवेशक अच्छे खासे हैं, देखिए 16% डी आई एस है, 14% एफ आई एस है। डी I S में कौन कौन है तो देखिए एक्सिस म्यूचुअल फंड है, निपोलो लाइफ इंडिया है, कैनेडा है और उसके बाद में आपको दूसरे भी fund Motilal Oswal large cap and mid cap fund है, H D F C life insurance corporate company limited जो है वो भी है। पब्लिक होल्डिंग में भी एक बड़े निवेशक का नाम आपको देखने को मिलेगा इस तरीके से। तो केन्स टेक्नोलॉजी को मस्ट स्टडी करना चाहिए। I hope आप समझ रहे हैं, लास्ट डिसीजन आपके रहेंगे।